आज मैं बताने वाला हूँ आपको फॉर्मेट कैसे याद रखा जाता है। कोई भी लॉ के अंदर ड्राफ्टिंग का कोई भी फॉर्मेट आप इजीली याद कर सकते हो। तो सबसे सिंपल क्या होता है देखना, कोई भी फॉर्मेट हो वो स्टार्ट होगा इन द कोर्ट ऑफ, और यहाँ पे कोर्ट का नाम और फिर एट, ये जहाँ पे होगा वो किट वहाँ पे, जैसे न्यू दिल्ली में है वहाँ पे उस जगह हम लिख देंगे। नेक्स्ट आता है केस नंबर। अब यहाँ पे जो केस होता है ना उसका नंबर, हर केस का एक अपना नंबर होता है, वो यहाँ पे लिख देंगे। ऑफ ईयर, यहाँ पे ईयर जैसे अभी 2021 चल रहा है तो 21 लिख दूंगा मैं। इन द मैटर ऑफ मतलब किन के बीच में मैटर चल रही है, तो उसका नाम जिसके बीच में चल रहा है, वो जो कंप्लेंट करने वाला होता है उसे प्लेंटिफ करते हैं, और जिसके खिलाफ किया गया उसे डिफेंडेंट, उसे डिफेंड करना होता है कि नहीं ये सब गलत है। अब यहाँ पे आता है हम लिख देते हैं किसके, जो हमारा टॉपिक है ना उसके ऊपर यहाँ पे हम बहुत बड़ा हेडिंग डाल देते हैं फॉर्मेट में भी। और उसके बाद ये चार चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है हर केस के अंदर। पहला इन द मैटर ऑफ ये वाला था। अब ऐसे तीन और बची है, most show respectful shower and prayer and verification, ये सब फॉर्मेट में होता है। एक हम लाइव एग्जाम्पल करके देखने वाले हैं। तो जैसा मैंने इसके अंदर कहा था कि इन द कोर्ट ऑफ हर सब्जेक्ट में, देखो इधर भी आ गया इन द कोर्ट ऑफ, और ये किस चीज़ का है, suit for recovery under order this of C R C P C, इसके अंदर आता है। तो इन द कोर्ट ऑफ ये फॉर्मेट, कोर्ट का नाम at C S, case number, year, in the matter of, किन दो लोगों के बीच में मैटर है, in in the matter of का मतलब होता है। तो ये प्लेंटिफ का नाम यहाँ पे वर्सेस डिफेंडेंट, और ये सूट यहाँ पे हम बड़ी बड़ी हेडिंग में लिखेंगे कि किस चीज़ से रिलेटेड है, कोर्ट को कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पे लिख देंगे। ये नहीं, ये तो केस था, ये तो हमारा टॉपिक था, यहाँ से स्टार्ट हुआ है ड्राफ्टिंग, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये लिख दिया कि ये इसके लिए है format. Next most respectful showorth. अब इसमें हम क्या लिखना होता है, मैंने बताया था ना पहले इन द मैटर ऑफ, तो इन द मैटर ऑफ आ गया था। अब मोस्ट रिस्पेक्टफुल शोवर्थ, इसके अंदर हम हमेशा डैट से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये द, ये दोनों गलत है, बाकी यहाँ से देखो that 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 that, हमेशा सब कुछ यही लिखा होता है। और इसमें हमें पहले इंट्रो लिखना होता है, फिर उसके बाद उस जो भी हमारा केस होता है ना, जो भी मतलब जो भी ड्रामा हुआ है, जो सीन है, वो सारा हमें इसमें पॉइंट्स में लिखना होता है और हमें पूरा बता देना होता है। सिंस ये रिकवरी का है तो इसमें अमाउंट भी होगा, तो वो भी हम अमाउंट भी इसी के अंदर डाल देंगे, ठीक है। आप चाहो तो एक अलग से टॉपिक बना के डाल सकते हो ताकि हाईलाइटेड हो। उसके बाद क्या था, ये देखो शोवर्थ, मोस्ट रिस्पेक्टफुल शोवर्थ के बाद था प्रेयर। प्रेयर कहते हैं कि आप कोर्ट से चाहते क्या हो वो आप लिखोगे, उसे कहते हैं प्रेयर। यहाँ पे हमारे सामने कोर्ट में आ गया कि मैं चाहता हूँ कि मेरे को इतना अमाउंट मिले, डिजोल्व हो जाए, जो भी चीज़ है आप अपना यहाँ पे लिख दोगे, ठीक है। और ये ऑनरेबल कोर्ट से आप फैक्ट्स के फैक्ट्स के आधार पे जो आपने लिखा उससे आप रिक्वेस्ट करते हो कोर्ट से कि ये जजमेंट में दे। नेक्स्ट आता है हमारे सामने प्रेयर के बाद क्या था, वेरिफिकेशन। तो अब आता है हमारे सामने वेरिफिकेशन। जैसे यहाँ पे वेरिफिकेशन, ये वेरिफिकेशन, उससे पहले हमने जो यहाँ तक लिखा है ना, तो इसके पीछे हम यहाँ पे लिखते हैं कि कहाँ पे हमने ये चीज़ें लिखी है और जिसने लिखा है वो उसका नाम, थ्रू किसके थ्रू लिखे हैं, क्योंकि वो खुद नहीं लिखते हैं, ज़्यादातर लॉयर के थ्रू लिखते हैं। तो यहाँ पे डेट जिस दिन हुआ है और यहाँ पे आएगा Advocate का नाम और सिग्नेचर जो भी है। और यहाँ पे वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन जैसा हमने यहाँ पे आया ही था वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन मतलब होता है कि मैं मैं यहाँ पे I the authorised representative of plaintiff, मतलब यहाँ पे बोलते हैं कि मैं ऑथराइज्ड हूँ प्लेंटिफ के खिलाफ, मतलब उनके साथ में बोलने के लिए, उनके, उनके फेवर में बोलने के लिए, वो है ये वेरिफिकेशन। और यहाँ पे ये बताया जाता है वेरिफिकेशन के शॉर्ट फॉर्म में बोलूँ तो ये होता है कि आप कसम खा रहे हो और ये बता रहे हो कि जो भी इसके अंदर जानकारी दी गई है आपने फैक्ट्स में, मोस्ट रिस्पेक्टफुल शो, शो शोध में, वो सारा कुछ करेक्ट है और कुछ भी गलत नहीं है। जो भी आपने लिखा वो आपकी नॉलेज में था कि सही है, बस इतना ही था। और सारे फॉर्मेट्स ऑलमोस्ट ऐसे ही होते हैं। हम धीरे धीरे सारा लेके आएंगे, आपको सब में ये कॉमन दिखेगा। JAI HIND, JAI BHARAT.